Hello YouTubers and Tag Levazadek, शिदिश गुमार again here from Horizon Tag for You और Horizon Tag for You के आज के इस अपिसोड में हम बात करने वाले हैं NVMe SSD के बारे में ये बहुत एक बहुती confusing topic है हमारे बहुत सारे subscribers पिछले कुछ दिनों मैं मुझसे ऐसे question पूछ रहे थे तो मैं आपको एक clarification है जो करना चाहता हूं कि NVMe है वो कोई नया interface नहीं है, कोई नया प्रकार की drive नहीं है जैसे अलग-अलग interface पे drive अवेलेबल होती है पिछले कुछ दिनों में मैंने जितने भी वीडियो बनाए हैं M.2, U.2, PCI Express, Seta Express, Seta, M.Seta ये सारे के सारे interface है लेकिन NVMe है, वो एक protocol है आज से एक साल पहले मैंने एक SSD पे लंबा जोड़ा वीडियो बनाया था जिसमें मैंने सारे SSD के interface समझाए थे वहाँ पे beginning में मैंने दो terminology समझाई थे एक interface और दूसरा है protocol interface का क्या मतलब होता है जिस physical form factor में उस drive को बनाया जाता है और ऐसा ही एक same connector आपके motherboard पे available होगा जहाँ पे इस drive को आप connect कर सकते हो तो उससे उसका interface कहा जाता है उस interface पे वो वहाँ पे connect होती है ठीक है, लेकिन protocol क्या होता है protocol means set of rules जिन rules को follow करके ये drives data transfer करती है ठीक है, data का transmission होता है जिन rules को follow करके उसको उसका protocol कहा जाता है तो protocol और interface को आपको समझना पड़ेगा इसकी definition clear होगी, तभी ये सारी चीज़े clear होगी तो जो M.2 है, U.2 है, PCI Express है वो उसके interface है SSD की अगर मैं बात करूँ उसके physical interface है वहाँ पे वो physically connect होगी उस connector पे, ठीक है, उस port पे लेकिन जो NVMe है वो उसका protocol है, जिस protocol पे ये work करती है तो अगर मैं बिल्कुल पुरानी drive की बात करूँ जब SSD मार्केट में थी ही नहीं पूरा का पूरा system जब hard drive पे चलता था hard drive ही boot drive हुआ करती थी और hard drive ही data drive हुआ करती थी तो उस वक्त जो interface था, उसका नाम था पेटा, और उस वक्त जो protocol था उसका नाम था IDE, तो आपने देखा होगा ये चलन है, कि लोग उस drive को कई बार उसके interface से भी प्रोनाउंस करते हैं और उसके protocol से भी प्रोनाउंस करते हैं पेटा drive को पेटा drive भी कहा जाता था पेटा hard drive ठीक है, और जब सेटा आया तो सेटा भी कहा जाने लगा, कई बार उस hard drive को IDE drive भी कहा जाता है क्योंकि वो IDE protocol पे वर्क करती है अब ये IDE protocol है, बिल्कुल बुराना है इसकी speed hard drive के लिए तो बहुत है ये जो protocol है, वो hard drive के लिए ही डिजाइन किया जाता लेकिन उसके बाद जैसे ही सेटा SSD आने लगी तो एक नया protocol आ गया market में AFCI, आपने देखा होगा, ठीक है अगर आप SSD चलाते हो, 2.5 inch form factor वाली मैंने बहुत सारे वीडियोस में कहा है तो वहाँ पे आपको AFCI चूज करना पड़ेगा BIOS में जाके, सेटा का मोड, ठीक है AFCI जो protocol है, वो सेटा drives के लिए तो more than enough है जो 2.5 inch form factor वाली लेकिन उसके बाद जो high end SSD आने लगी उनमें कहीं न कहीं performance कम मिलता था because of AFCI, उस protocol की वज़े से तो इसलिए अगर आपने हमारा पिछला वीडियो देखा होगा जहांपे मैंने PCI Express की दो अलग-अलग SSD समझाई थी तो जो पुरानी जनरेशन की PCI Express SSD थी जो X8 पे connect होती थी वो generation 2 वाली उसमें क्या होता था कि AFCI ही use हुआ करता था तो इतना बड़ा interface occupy करने के बावजूद वहाँ पे bandwidth जादा है लेकिन फिर भी वो SSD में performance नहीं मिलता था वो because of AFCI हुआ करता था तो एक नया protocol invent किया गया आज आपने इसके बारे में सुना होगा definitely जिसको कहा जाता है NVMe Non-Volatile Memory Express ठेक है तो NVMe कोई interface नहीं है वो एक protocol है जिस पर ये सारी के सारी जो high-end SSDs है M.2, U.2, PCI Express वो work करती है तो अगर मैं M.2 की बात करूँ तो जैसे M.2 में आपने देखा होगा जैसे 850 series की जो M.2 थी वो SATA पे work करती थी AHCI का यूज करके SATA lane की मदर से data transfer होता था लेकिन उसके बाद 950 series की SSD है M.2 वो NVMe थी उसे NVMe drive कहा जाता था और बहुत ही एक जैसे ही वो launch की गई तो बहुत ही शोर सराबा हुआ कि NVMe drive NVMe drive तो user भी कई बार समझ में आ गया जिनको उसको तो समझ में आ गया लेकिन confuse हो गया बहुत सारे user की यह क्या है यह कौन सी नहीं drive है उसमें speed आपने देखा होगा compared to previous generation 850 की M.2 और 950 और 960 की M.2 को compare किया जाए तो speed में जमीन आसमान का difference है वो जो है वो 6 Gbps वाली speed पर याने की 500 Mbps पर चलती थी लेकिन यह जो है वो 2.5 से लेके 3 Gbps तक भी मिलता है यह जो जादा speed मिली वो हुआ है NVMe की वज़े से ठीक है तो NVMe एक protocol है आपको समझना पड़ेगा M.2, U.2, PCI Express, Seta Express यह सारे के सारे physical interface है तो PCI Express में भी अब देखोगे Samsung की drives या किसी और company की जो NVMe पर वर्क करती होगी तो वहाँ पर जादा speed मिलेगी और एक बिल्कुल नया interface अभी release हुआ है जिसका नाम है U.2 अब उसमें ऐसा कुछ नहीं है अगर आपके पास U.2 है तो वो definitely NVMe ही होगी उसमें कोई पुरानी drive आपको नहीं मिलेगी कि जो SATA पर वर्क करती होगी ठीक है So I hope कि अब NVMe के बारे में आपको सब कुस clear हो गया होगा NVMe कोई नया interface नहीं है प्रोडोकॉल है सारी के सारी जो drives है उसके interface तो मैंने पिछले वीडियो में समझाई दिये है लेकिन फिर भी कुछ issue है अभी भी कुछ नहीं समझ में आता है तो मुझे पूछ ये I'll definitely answer you Thank you so much